मन्ज के स्वीचर्णों में प्रणाम करती हूँ नमन करती हूँ आप सभी सुधीशोताओं को प्रणाम करती हूँ नमन करती हूँ इस मन्ज की सबसे नन्ही का लमकार हूँ इसलिए आप से विशेस होसले के उमीद करती हूँ बहुत आभाए पूजा की पंतियों से शुरुवात करती हूँ देखेगा और अपना आशिरवाद समर्थन बनाए रहिएगा मुझे होसला दीजे, हिम्मत दीजे, कुछ अच्छा करने के गोशिश करती हूँ सुनिएगा एक सरसाधिका हूँ मा तेरी आराधिका हूँ तो तली जबान किंतु अरजना महान है अश्रुपून है नयन, भावपून है अयन कल्पना को शक्ति दे दो व्योम में उडान है कल्पना को शक्ति दो व्योम में उडान है ग्यान की आगार स्थ दे तु देनतार आज ग्यान की आगार स्थ दे तु देनतार आज ग्याव मजधार बीच हाथ तेरे मान है और मूख भी हुए प्रगल्ब हो गई क्रपाजो अल्प मूख भी हुए प्रगल्ब हो गई क्रपाजो अल्प दात्री विधात्री तुझे तो सर्वभान है आपकी तालियां मुझे कमजोर कर रही है आपसे विशेस हौस्ति की उमीन चाहती हूं बहुत आभर अगला चन देखिएगा मंद गती मंद मती मंद ना होए प्रगती हो कुवृत्ति से निवृत्ति भाव दीजिए मुझे हो सरल चित चित में हो शुद्ध वृत्ति कृती हो स्विकृति वो सभाव दीजिए मुझे और नीत के समक्ष हो विनीत शीष मापरंतु जीत हो अनीत पर प्रभाव दीजिए मुझे और दीन हीन पत्विहीन मनमलीन लक्ष हीन दीन हीन पत्विहीन मनमलीन लक्ष हीन ता जले वही अलाव दीजिए मुझे हीन ता जले वही अलाव दीजिए मुझे हीन ता जले वही अलाव दीजिए मुझे और चार पंक्तियां रखती हूँ परिचे की तौर पर जा बात है दिदी साविस्ता बिर्जेश होसला बढ़ाते हुए साच्छी किवारी का बहुत आभार मंज का मुझे बहुत होसला मिल रहा है और होसला पढ़ो पुरा होसला मिल रहा है चार पंक्तियां रखती हूं मेरे परचे की पंक्तिय हैं और आप सभी का आशिरवाद चाहती हूं सुनियेगा स्वागत, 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 स्वागत चार पंक्तिया और देख लीजेगा देश की बेटियों के हवाले से चार पंक्तिया पढ़ती हूँ पे बेटियों को भी अपने देश से प्यार है, अपने वतन से प्यार है तो ये चार पंक्तिया समर्पित करती हूँ सुनिएगा स्वागत पे खड़ी होकर इसको फहराऊंगी पेटा आफिर बात पहरे होजाँ जोखने ना कभी दूगी ये शान है हम सबका जोखने ना कभी दूगी ये शान है हम सबका ये सवाभी मान अपना दुनिया को दिखाऊंगी इसको फहरांगी और भाई शेखल ठापुर ने चाच्छी बीटिया को पालारपड करके अपनी उर्जा और होसला भी दिया एक जोड़ार तालिया हो जाए भाई चाहब क्यों बीटिया बहुत पढ़ी है बीटिया तुम माइक की बिल्कुल पास से पर देखी आज के इसे पढ़िया नहीं पढ़ती है इसमात्र भूमी को प्रणाम करती हूं नमन करती हूं और ये चार पंक्तिया देख लीजेगा अपनी इस माटी का समानत्रंगा है भारत के जन जन का अभिमानत्रंगा है भारत के जन जन का अभिमानत्रंगा है जन नीव जन मभूमी है सएक से पढ़कर भी अपने भारत भू की पहचानत्रंगा है भारत के जन जन का अभिमानत्रंगा है और चार पंक्तिया इसी से जुड़ी हुई इसी को पढ़ते पढ़ते विश्वास मानिये तीन सो सत्तर धारा हट गई देखीगा ये पंक्तिया भी अब मोल चुकाना है इस पावन माटी का हम कसम उठाते हैं शाश्वत परिपाटी का हम कसम उठाते हैं शाश्वत परिपाटी का आरी चाती पर चढ़के तांड़ो नरतन होगा त्रिन मात्र नहीं देंगे केसर की घाडी का जोर द्यार चालिया पहत पढ़िया बेटा कमाल हो गया त्रिन मात्र नहीं देंगे केसर की घाडी का अज मेर भी प्यारा है प्यारी मथुरा काशी हम मले ता मिलके हो या हो बंगला भाशी हम मले ता मिलके हो या हो बंगला भाशी पूरब हो या पस्चिम मत भेद नहीं कोई हिंदू ना मुसल्मा है हम है भारत वासी हिंदू ना मुसल्मा है हम है भारत वासी आप लोग फिर से मुझसे रुडिया आप बहुत ध्यान बटक रहा है आपका मुझे होसला दीजिए देखिए ये चार तंक्तियां भी पढ़ती हूं किसके पड़ाला किर्पिया बुलेरो हटा ले अब मेरे प्री मित्र है जो तो उनको ब्लेरो हटा ले उन तक आवाज ने पहिच रही हो तक क्रफिया माली के लेट व कही हो तो को चरास आवाज ने पहिच रही हो तो किर्पिया क को यह गारी हड़ जाया तो महराजा जल्दी से चले जाए क्योंकि जो लोग उनको बीड़ा करने गए हैं उनको भी इधर ही लौटना है ताकि मैं फिल में जान बनी रहे हैं मैं चाहता हूं साच्छी त्वारी जी फिर ये कुट्ट्य काफी मुझसे भी जादा बोल रहे हैं कि प्रिपया इन्हें बेचुप कराने का कारिश किया जाए जाए हैं ये अब खुशे में भाव कर रहे हैं इन्हें पता है कि बार साथ अभी थोड़ी देर में हो जाएगा मगर साच्छी त्वारी फिल्कुल उची भाव पर पढ़ना बेटा देखिए अब फिर से कोशिश करती हूं एक बार ताली बजा के मुझे होसला दीजे और मुझे बताईए कि आप जुड़ चुके हैं देखिए किसके बदॉलत किसके दम पर अपना हिंदुस्तान देखिएगा शहीदों कारगों में जब तलक बलिदान जिन्दा है समूचे विश्व में माभारती का मान जिन्दा है खड़े सरहग पे जो दीवार बनकर काल दुश्मन के उन्ही रडबाकुरों के दम पर हिंदुस्तान जिन्दा है और सदामाटी की सेवा में जिसका ध्यान होता है सदामाटी की सेवा में जिसका ध्यान होता है उसे ही राम से मतलब वही रह्मान होता है हमारी पीड़िया उस पर हमेशा नाज करती है अमर हो जाता है जो देश पर बलिदान होता है और चार पंतिया मैं मा की चरणों में रख कर फिर मैं अपना स्थान लूंगी देखेगा प्रभ के मूरत जैसी मेरे मात पिता की सूरत है प्रभ के मूरत जैसी मेरे मात पिता की सूरत है इनके आशीशों की जीवन में हर हाल जरूरत है जंजावातों के बेहड में सुगम पंत मिल जाएगा जंजावातों के बेहड में सुगम पंत मिल जाएगा हर कर्मों की इनके ही हां थो में शूभ मुहूरत है हर कर्मों की इनके ही हां थो में शूभ मुहूरत है